Hello and welcome to Organon class. Homoeopathic aggravation के बारे में एक छोटा सा ओवरव्यू कर देता हूँ दो मिनट में। Homoeopathic aggravation क्या होता है कि मेडिसिन खाने के बाद जब वही जो सिम्टम शरीर में मौजूद होता है वो बढ़ जाता है, और वो किस लिए बढ़ता है कि अगर हम लोग सिमिलर मेडिसिन चॉइस करते हैं तो सिमिलर एंड स्ट्रॉन्गर अगर मेडिसिन है तो वो क्या करेगा, जाके वही डिजीज़ को प्रोड्यूस करेगा, और इस कारण से क्या होगा, जो सिम्टम्स that is similar जो सिम्टम्स है वो सिम्टम बढ़ जाएगा। सपोज करो कि किसी का uh, इस एरिया में कोई पेन हो रहा है and you have given a medicine which is capable of producing pain in this area, वो मेडिसिन देने के बाद इस एरिया का पेन पहले थोड़ा सा बढ़ेगा क्योंकि due to the primary action of the medicine, उसके बाद जो है ये फिर सेकेंडरी एक्शन ये कम हो जाएगा। नाउ ये चीज़ जो है Homoeopathic aggravation कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। और इससे फिर हम लोग देखेंगे कि जो aphorisms है उस aphorisms के अकॉर्डिंगली ये जो मैंने अभी बताया कि 157 aphorism में इस Homoeopathic aggravation का डेफिनेशन दिया हुआ है, और उसमें यही चीज़ कहा गया है कि इमीडिएटली आफ्टर इंजेक्शन एक कोई घंटे तक जो है कि जो सिम्टम था वही सिम्टम बढ़ेगा। ये कोई डिजीज़ का सिम्टम नहीं है, although it resembles the disease like symptom, but this is due to the medicinal action, primary action of the medicine. ये मेडिसिन का सिम्टम है इसलिए ये बढ़ेगा। ये 157 में है। अब जो है कि 158 में Homoeopathic aggravation के बारे में लिखा है, it is a very good prognostic. And 159 में यह लिखा हुआ है कि Homoeopathic aggravation अपना डोज के ऊपर डिपेंड होता है, जितना smaller the dose the smaller will be the homoeopathic aggravation. अच्छा, इसके बाद जो है कि Homoeopathic aggravation जो है हर केस में होता है कि नहीं होता है, बिल्कुल हर केस में Homoeopathic aggravation होता है और परसेप्टेबल Homoeopathic aggravation होता है, मतलब अपन समझ भी सकते हैं अगर अच्छे से देखें तो। ये 160 में लिखा हुआ है और 161 में लिखा हुआ है कि Homoeopathic aggravation जो है कि एक्यूट में कुछ घंटे तक हो सकता है फॉर फर्स्ट आवर और, और फ्यू आवर्स, लेकिन क्रॉनिक डिजीज में लॉन्ग स्टैंडिंग Homoeopathic aggravation हो सकता है फॉर six eight to ten days और इससे भी ज़्यादा Homoeopathic aggravation हो सकता है। तो ये जो पांच aphorism है 157, 158, 159, 160, 161, इस पांच aphorism को अगर आप सिक्वेंशियली एक बार आप पढ़ लोगे और जैसे जिस मैंने बताया इसको ध्यान में रखोगे तो एकदम नटशेल में आपका Homoeopathic aggravation तैयार हो गया। Okay, thank you so much. इसका डिटेल्स वीडियो दूसरे वीडियो में है, मैंने रखा है, आप चाहे डिटेल्स करना चाहते हो तो उस वीडियो में देख लेना। Okay, good bye, we will meet again.